हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, आज है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अक्टूबर और आज SBI card का क्वार्टर टू यानी सितंबर क्वार्टर 2020 का रिजल्ट आया है और रिजल्ट दोस्तों एक्सपेक्टेशन से काफ़ी ज़्यादा ख़राब आया है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरे रिजल्ट के ऊपर चर्चा करेंगे और उसके साथ साथ ये भी बताएंगे आपका आगे का रणनीति क्या होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग अपर लेवल पे माल खरीद के बैठा है। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। आज लगभग तीन बजे के आसपास ये रिजल्ट आया था ड्यूरिंग द मार्केट. तो दोस्तों यहाँ पे जितने भी नंबर्स है सारे इन लैक्स पे है। मैं आपको यहाँ पे करोड़ पे कन्वर्ट करके आपके सामने प्रेजेंट करूँगा। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, करंट रिजल्ट। ये लास्ट क्वार्टर जून क्वार्टर 2020 का रिजल्ट है और ये लास्ट ईयर सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट है। ये तीनों, अ, रिजल्ट हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे। यहाँ पे थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ। हाँ, तो सबसे पहले यहाँ पे टोटल इनकम, टोटल इनकम देखिए दोस्तों, इस क्वार्टर में जो नंबर आया है लगभग ढाई हज़ार करोड़ के आसपास हुआ है टोटल इनकम। जो लास्ट क्वार्टर में हुआ था दो हज़ार एक सौ बिरानबे करोड़ रुपए और लास्ट ईयर 2019 की सितंबर क्वार्टर में जो नंबर्स आया था टोटल इनकम का दो हज़ार तीन सौ छिहत्तर करोड़ रुपए। तो यहाँ पे टोटल इनकम के में तो उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखाई दे रहा है, ऑलमोस्ट फ्लैट या थोड़ा बहुत यहाँ पे जंप दिखाई दे रहा है। बट यहाँ पे एक्सपेंसिव, एक्सपेंसेस आप अगर देखोगे दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस देखिए दोस्तों, यहाँ पे लगभग एक्सपेंसेस जो इस क्वार्टर में नंबर आया दो हज़ार दो सौ चौंतीस करोड़ रुपए दोस्तों। और लास्ट क्वार्टर यानी जून क्वार्टर में 2020 में जो एक्सपेंसेस आया था एक हज़ार छः सौ चौंसठ करोड़ रुपए, यानी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसेस बढ़ गया क्वार्टर टू क्वार्टर। और अगर आप ईयर टू ईयर देखोगे दोस्तों, लास्ट ईयर 2019 पे सितंबर क्वार्टर में टोटल एक्सपेंस यानी कंपनी का खर्चा हुआ था कितना, एक हज़ार आठ सौ चौहत्तर करोड़ रुपए, यानी यहाँ पे ईयर टू ईयर भी यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है एक्सपेंसेस, यानी कंपनी का खर्चा बढ़ रहा है। या तो इसका असर हमें इसका जो नेट प्रॉफिट है वहाँ पे भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो मेन है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इस क्वार्टर यानी सितंबर 2020 में हुआ है 206 करोड़ का प्रॉफिट आया है कंपनी का। जो लास्ट क्वार्टर जून क्वार्टर 2020 में हुआ था तीन सौ तिरानबे करोड़ रुपए, यानी यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर यहाँ पे गिरावट दिखाई दे रहा है दोस्तों अच्छा खासा। और ईयर टू ईयर देखिए दोस्तों, यहाँ पे year to last year September quarter 2019 में जो प्रॉफिट आया था तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए, यानी ईयर टू ईयर लगभग यहाँ पे आपको 46% की शार्प गिरावट यहाँ पे नज़र आ रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिजल्ट उतना मतलब जो एक्सपेक्ट किया गया था SBI card से उतना एक्सपेक्टेशन से काफ़ी ज़्यादा बुरा आया है, क्योंकि अभी सब कुछ ऑनलाइन ट्रांजैक्शन हो रहा है तो एक्सपेक्ट किया गया था कि अच्छा खासा ही रिजल्ट आएगा, क्योंकि आप जैसे कि आपको पता है कि जून क्वार्टर में यहाँ पे कितना अच्छा रिजल्ट आया था इतने मतलब लॉकडाउन के चलते, बट अभी सितंबर क्वार्टर में काफ़ी ख़राब आया है। यहाँ पे base, basic EPS and diluted EPS भी देख लेंगे। ईपीएस में आप देख सकते हैं अर्निंग पर शेयर भी काफ़ी यहाँ पे फ़र्क नज़र आ रहा है, 2.20 हो गया बेसिक ईपीएस और डाइल्यूटेड ईपीएस हो गया 2.17 का, जो लास्ट क्वार्टर 2020 में था यानी जून क्वार्टर में था 4.19 एंड डाइल्यूटेड ईपीएस था 4.15। लास्ट ईयर सितंबर क्वार्टर में था 4.09 का और, अ, डाइल्यूटेड ईपीएस है 4.09 का। तो दोस्तों ये है SBI card का ओवरऑल, अ, क्वार्टर टू का नतीजा। नतीजा एक्सपेक्टेशन से कहीं गुना बुरा आया है दोस्तों। तो दोस्तों अब इसका असर हमें यहाँ पे कैसे पड़ा इसका शेयर में वो भी देख लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आज का चार्ट पैटर्न है। जब रिजल्ट आया था, ठीक यहाँ पे 3 बजे के आसपास रिजल्ट आया था, शार्प एकदम शार्प गिरावट दिखाई दिया, क्योंकि सुबह से एक फ्लैट पोजीशन में चल रहा था। आप देख सकते हैं 900 के आसपास। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा, ये पे आप देखिए दोस्तों वही आठ सौ पचासी, छियासी, नब्बे के आसपास चल रहा था। सुबह 900 के करीब यहाँ पे ओपन हुआ था, बट जब रिजल्ट आया 3 बजे के बाद आप देख सकते हैं दो बज के पचास मिनट के बाद जब रिजल्ट आया शार्प गिरावट दिखाई दिया, एकदम शार्प गिरा, और यहाँ पे लगभग परसेंटेज वाइज 7.41% लगभग 66 पॉइंट का यहाँ पे गिरावट रहा आज के डेट पे। तो दोस्तों ये शेयर ज़्यादा पुराना नहीं है, 2020 में ही मार्च में लिस्टेड हुआ था। मैं इसका ईयर टिल डेट चार्ट देख लूँगा, देख सकते हैं दोस्तों। जब कोरोना वायरस का लॉक लिए लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था देश में, तभी इसका लिस्टिंग हुआ था, और लिस्टिंग के साथ साथ ही लगभग 500 के करीब मिल गया था, मतलब 500 के करीब गिर गया था शेयर। इसका जो इशू प्राइस था उससे भी कहीं गुना डिस्काउंट में लिस्ट हुआ, और उसके बाद धीरे-धीरे, अ, ऊपर हमें तेज़ी दिखाई दिया, और तेज़ी यहाँ पे लगभग 900 के आसपास यहाँ पे दो बार रेजिस्टेंस फेस किया। तो दोस्तों कंपनी ख़राब नहीं है, बट कंपनी अभी थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो गया। पी रेशियो इसका देख सकते हैं 60.52 का पी रेशियो चला गया, और मार्केट कैपिटल देख सकते हैं दोस्तों लगभग यहाँ पे अठहत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटल वाला कंपनी है। तो कंपनी नो डाउट बहुत बड़ा है, और इसके साथ बहुत बड़ा नाम जुड़ा है एसबीआई का। एसबीआई का सारे डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के डिपार्टमेंट में काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं यही बात बोलूँगा, जो लोग बहुत ही अपर लेवल पे खरीद के बैठा है, यानी नौ सौ के लेवल पे 880, 75 उस लेवल पे खरीद के बैठा है, उसको मैं बोलूँगा होल्ड कीजिए। इस क्वार्टर में रिजल्ट ख़राब आया बट आप लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा फ़ायदा रहेगा दोस्तों, क्योंकि इससे पहले भी याद है मुझे जब ये कंपनी लिस्ट हुआ था, लिस्ट होने के साथ साथ ही ठीक सेम सिचुएशन हुआ था, शार्प गिरावट हुआ था, साढ़े छः सौ सात सौ से लेवल के लेवल से सीधा साढ़े पाँच सौ के लेवल पे आ गया था शेयर। और तब भी मैं सबको बोला था कि आप होल्ड कीजिए, आप उसका नतीजा देख सकते हो दोस्तों। छः महीने के अंदर कंपनी का शेयर 700 सक्सेसफुली क्रॉस करके साढ़े सात सौ, आठ सौ क्रॉस करके अभी साढ़े आठ सौ, आठ सौ के लेवल पे आ गया है। बट अभी सेम सिचुएशन क्रिएट हो सकता है क्योंकि रिजल्ट इसका ख़राब आया। तो आपको मैं एक ही बात बोलूँगा, अभी इसमें फ्रेश पोजीशन बनाने का ज़रूरत नहीं है दोस्तों। पहले इसका जो शेयर प्राइस है अभी थोड़ा फ्लक्चुएट करेगा, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहेगा, क्योंकि अभी कोई मतलब स्टेबल पोजीशन में नहीं रहेगा दोस्तों। अभी पहले स्टेबल होने दीजिए, उसके बाद इसमें फ्रेश पोजीशन बनाना आपको मौका मिलेगा, क्योंकि कंपनी अच्छा है दोस्तों। अब इसका एन एस सी के ऊपर आज के कारोबार भी देख लेंगे दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं आज ओपन हुआ था 900 के करीब आठ सौ निन्यानवे रुपये पे, हाई टच किया 900 के ऊपर जाके नौ सौ दो रुपये पे, यानी open is equal to almost high था। लो काफ़ी नीचे आज के टच किया आठ सौ अट्ठाईस रुपये पे, और जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस निकल के आ रहा है दोस्तों आप देख सकते हैं लो के आसपास, लो के पूरा पास एकदम लगभग 7.41% की गिरावट। यहाँ पे कारोबार भी देख लेंगे। टोटल जो क्वांटिटी ट्रेड हुआ है दोस्तों, मैं थोड़ा यहाँ पे जूम कर लेता हूँ, नौ लाख एक इकतीस हज़ार शेयर का ट्रेड हुआ है टोटल। उनमें जो डिलीवरी दोस्तों अच्छा खासा यहाँ पे डिलीवरी भी दिखाई दिया है, तीन लाख सतासी हज़ार करीब यहाँ पे डिलीवरी उठाएगा। डिलीवरी परसेंटेज गजब का है, forty one point six zero percent, यानी लोग अच्छा खासा इसमें माल भी उठाया है। तो दोस्तों ओवरऑल रिजल्ट एक्सपेक्टेशन से ख़राब आया, सभी ने एक्सपेक्ट किया था कि हाँ थोड़ा बहुत गिरावट आएगा, बट यहाँ पे 46% की गिरावट रहा रिजल्ट पे, तो ये एक शॉकिंग बात है दोस्तों। तो यहाँ पे अभी अभी टेम्पोररी सिचुएशन के लिए मैं बात करूँ दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा सा शेयर प्राइस में गिर सकता है, 800 के करीब या साढ़े सात सौ के करीब आसपास यहाँ पे SBI card का शेयर सपोर्ट ले सकता है। बट लॉन्ग टर्म के लिए मैं बात बोल रहा हूँ दोस्तों, हमेशा मैं लॉन्ग टर्म के बात बोलता हूँ, लॉन्ग टर्म में आप बहुत फ़ायदे में रहोगे। तो आप अपना जो आपके पास अगर हायर रेंज में माल पड़ा है तो आप होल्ड कीजिए। दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करूँगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।